राधे राधे एवरीवन, मेरे चैनल NainsheShubhamOfficial में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज की इस वीडियो में मैं आपको सुनाने जा रही हूँ परमा एकादशी की व्रत कथा। कल 12 अगस्त 2023 को परमा एकादशी है, तो मैं आपको सुनाऊंगी परमा एकादशी की व्रत कथा। तो ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। आइए शुरू करते हैं परमा एकादशी की व्रत कथा। प्राचीन काल में एक सुमेधा नामक ब्राह्मण और उनकी पत्नी पवित्रा रहते थे। पवित्रा परम सती और साध्वी प्रवृत्ति की थी। दंपत्ति बेहद गरीब थे, लेकिन बहुत ही धार्मिक भी। गरीबी से दुखी होकर एक दिन सुमेधा ने परदेश जाने का विचार अपनी पत्नी को बताया। तब वह बोली कि स्वामी, धन और संतान पूर्व जन्म के दान से ही प्राप्त होते हैं, अतः आप इसके लिए चिंता ना करें। ऐसे ही दिन गुजरते रहे और एक दिन उनके घर महर्षि कौंडिन्य पधारे। ब्राह्मण दंपत्ति ने बेहद प्रसन्न मन से उनकी सेवा की। महर्षि ने उनकी दशा देखकर उन्हें परमा एकादशी का व्रत करने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि तुम दंपत्ति मिलकर अधिक मास में कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत करो और रात्रि जागरण करके प्रभु का नाम लो। इस एकादशी के व्रत से यक्षराज कुबेर धनाधीश बने और हरिश्चंद्र राजा हुए। इसके बाद सुमेधा ने पत्नी सहित परमा एकादशी का व्रत किया और एक दिन सुबह कहीं से अचानक ही एक राजकुमार वहां आया और सुमेधा को धन, अन्न और सर्व साधन से संपन्न कर दिया। इस व्रत को करने से ब्राह्मण दंपति के दुर्दिन दूर हो गए। हे विष्णु भगवान, जैसे आपने सुमेधा और पवित्रा के दुखों को दूर किया, जैसे उन पर अपनी कृपा आपने बरसाई, सारे भक्तों पर अपनी कृपा ऐसे ही बनाए रखिएगा। दोस्तों, ये थी हमारी परम एकादशी की व्रत कथा। अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो, आपके लिए थोड़ी सी भी यूजफुल रही हो, तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। And also press the bell icon ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। राधे राधे एवरीवन।